Hello friends, welcome to my YouTube channel Sonam's kitchen corner में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं व्रत वाली एकदम चटपटे मसालेदार आलू। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसे लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन पर प्रेस करना ना भूलिएगा, जिससे कि मेरी नई नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं हम। इसके लिए हमने ये चार उबले हुए आलू लिए हैं और इनको हमने अच्छे से ठंडा कर लिया है। सबसे पहले हम इनको छोटे-छोटे मीडियम साइज़ के पीसेस में कट करेंगे। इस तरह से आप पहले आलू के दो पार्ट करिए, फिर इस तरह से इसके आप हाफ पार्ट एक बार और करिए। अब इसके हम इस तरह से मीडियम साइज़ के पीसेस करेंगे। आप ठंडे आलू को अगर इस तरह से काटेंगे तो आपके आलू बिखरेंगे नहीं। इस तरह से इसके एकदम परफेक्ट एकदम खिले हुए पीस कटती हैं। इसी तरह से हम इसके सारे पीसेस काट कर रख लेंगे। अगर आप गर्म आलू से काटेंगे तो ये एकदम से थोड़ा थोड़ा बिखर जाती है, जिससे कि इनमें दिखने में थोड़ी रौनक कम आती है। इसी के साथ साथ हमने यहाँ पर थोड़ा सा हरा धनिया, हरी मिर्च और थोड़ा सा अदरक को अच्छे से घिस कर रख लिया है और इसके साथ ही हमने आधा नींबू लिया है। चलिए अब एक कढ़ाई में हम सबसे पहले एक बड़ा चम्मच देसी घी डालेंगे और बारीक कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे। अगर आप अपने व्रत में जीरा खाती हैं तो आप इसमें जीरा डाल सकती हैं। बारीक कटा हुआ अदरक डालेंगे और इसको अच्छे से भून लेंगे। अदरक और हरी मिर्च को अच्छे से भूनने से इसमें एक टेस्ट अलग आता है। इस तरह से आप इसको अच्छे से भून लीजिए। आप इसमें अपने अकॉर्डिंग मसाले भी डाल सकते हैं, जैसे व्रत में आप जो हल्दी खाती हैं या नहीं। आज हमने ये फलार के लिए बनाए हैं, इसलिए मैंने इसमें आज हल्दी का यूज भी नहीं किया है। अदरक और हरी मिर्च भी हमारे भुन चुके हैं, इसमें हमने आलू को डाला है। इस तरह से हम इसमें एक से दो मिनट के लिए आलू को डालकर अच्छे से इसमें भून लेंगे पहले, क्योंकि इसमें आलू को हम पहले जो हमने घी डाला था इसमें अच्छे से एक बार इसको भून लेंगे। इस तरह से इसमें आलू डालकर अब इसमें हम एक चम्मच सेंधा नमक डालेंगे। नमक आप अपने टेस्ट के अनुसार डाल सकती हैं। एक चम्मच काली मिर्च पाउडर डालेंगे और एक चम्मच सूखे धनिए का पाउडर डालेंगे और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। इस तरह से हमने इसमें ये जो व्रत में मसाले डाले जाते हैं उसको डाला है और इसको अच्छे से एक से दो मिनट के लिए भून लेंगे। जित-, जितने अच्छे से आप आलू को भूनेंगे उतना ही इसमें अच्छा टेस्ट आता है। इसी तरह से आप इसको चलाते रहिए और आधा नींबू का रस डालेंगे।
और इसको भी एक बार अच्छे से मिक्स कर देते हैं। इसी तरह से आप देख सकते हैं इसमें मसाले की जो लेयर होती है वो अच्छे से बन चुकी है। और इसी तरह से इसमें से हम सारी लेयर को आलू पर अच्छे से कोट कर देंगे। इसी तरह से आप आलू को अच्छे से चलाते रहिए, गैस के फ्लेम को मीडियम रखिएगा। देखिए हमारे फलार के आलू मिनटों में ही बनकर तैयार हो जाते हैं। अब ऊपर से इस पर हम हरा धनिया डालेंगे और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। बस मिनटों में ही हमारे फलाहारी आलू बनकर तैयार हो चुके हैं। इसी तरह से आप इसको जितना अच्छा भुनेंगे उसमें ये अच्छा टेस्ट देते हैं। अब इसको हम एक अलग बर्तन में निकाल लेते हैं। देखिए आपको लग रहे होंगे ना कितने एकदम ये परफेक्ट बने हुए हैं। इसी तरह से आप अपने इसको व्रत में बनाइए, नवरात्रि व्रत चल रहे हैं और अपने खाने को एक टेस्टी टेस्टी टेस्ट दीजिए। इस और थोड़ा सा हरा धनिया हम इसके ऊपर डालेंगे। अगर आपको आज की मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो उसे लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन पर प्रेस करना ना भूलिएगा। और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करिएगा और मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी आज की रेसिपी कैसी लगी। चलिए मिलते हैं next video. Okay, bye bye.